हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मैं हूँ सामरीन फातिमा, आपका Sf Home Made Kitchen में तहे दिल से स्वागत है। Happy Republic Day to all my friends. आज मैं बनाने जा रही हूँ रिपब्लिक डे पे जलेबी। तो मेरी जलेबी जो है वो तीन कलर की होगी, ऑरेंज, ग्रीन और वाइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जलेबी बनाना। हमने लिया है तीन कटोरी मैदा, इलायची पा-, पाउडर दो तीन टेबल स्पून, चीनी हमने लिया है एक कटोरी भर के, और सोडा, बेकिंग पाउडर खाने वाला। और मेरे पास ये डब्बा है तो मैं इस डब्बे से बनाऊंगी, अगर आपके पास नहीं है तो आप कपड़े में होल करके बना सकते हैं। तो हमने चाशनी बनाने के लिए चीनी को डाला पतीली में, उसके बाद एक कटोरी चीनी थी तो एक कटोरी हमने बराबर में वो डाला पानी और इलायची पाउडर, और लो फ्लेम में करके चीनी को मेल्ट होने तक चलाते रहना है। चीनी हो गई है मेल्ट, चाशनी में उबाल आ गई है। चाशनी मुझे ऐसी बनानी है कि चाशनी में तार ना आए, चीनी मेल्ट हो जाए और चाशनी ज़्यादा गाढ़ी ना बने। तो चाशनी तैयार है। तो यहाँ हम चलिए लिक्विड बना लेते हैं। तो मैदे में हम डालते हैं खाने वाला सोडा, फूड कलर है ऑरेंज, ये हमने डाला, और पानी। पानी इतना डालना है कि लिक्विड जो बने ज़्यादा गीला ना बने, नहीं तो जलेबी अच्छे से नहीं बन पाएगी। तो इसमें पानी की थोड़ी और ज़रूरत है तो हमने थोड़ा और पानी डाल के इसे मिक्स किया। मिक्स करके एक अच्छा सा थिक लिक्विड तैयार कर लेनी है। इसमें थोड़ा और पानी पड़ेगा तो हमने दो तीन टेबल स्पून और पानी डाल के एक अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। ऑरेंज कलर ये रेडी हो गया है। देखिए कितना बढ़िया पेस्ट बना है। ऑरेंज कलर वाले लिक्विड रेडी हो गए हैं। तो चलिए ग्रीन कलर तैयार करते हैं। तो एक कटोरी मैदे में हमने डाला बहुत कम मात्रा में खाने वाला सोडा और एक छोटा सा टेबल स्पून में फूड कलर ग्रीन कलर का, और इसको हम एक अच्छा सा लिक्विड तैयार कर लिया। तो ग्रीन कलर भी लिक्विड तैयार है। अब चलते हैं वाइट कलर बनाते हैं। तो सेम वही प-, करना है। एक कटोरी मैदे में हमने डाला उस खाने वाला सोडा, बहुत थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा सोडा पड़ेगा तो तेल में जो लिक्विड जो होगी वो फैल जाएगी, ठीक से नहीं बन पाएगी। तो चलिए वाइट कलर हम तैयार कर लेते हैं। तो इसमें कोई भी कलर नहीं पड़ेगा। इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल के एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। इसमें हम दो तीन टेबल स्पून और डालेंगे पानी, और देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट तैयार है। ऐसे चलाते हुए बना लिया हमने पेस्ट। तो देखिए हमारे तीन कलर रेडी हैं, ऑरेंज, ग्रीन और वाइट। तो हमने डब्बा में बारी बारी से तीनों कलर को भर लेंगे ताकि फ्राई करने में आसानी रहे। तो हमने वाइट कलर भर लिया, ऑरेंज भर लिया और अब भर रहे ग्रीन। ग्रीन कलर भी हम भर लिए, तीनों कलर रेडी हैं। तो अब हाई फ्लेम पे हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया। इसमें हमने डाला रिफाइंड तेल। रिफाइंड तेल जब तक गर्म हो रहा है, हाई फ्लेम पे रिफाइंड तेल को गर्म करना है, उसके बाद लो फ्लेम कर लेना है। तो देखिए हमने थोड़ा सा लिक्विड डाल के देखा कि तेल रेडी है कि नहीं, तो ऊपर ये आ गया है लिक्विड, तो तेल हो गया रेडी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जलेबी बनाना। तो देखिए जलेबी मैं बना रही हूँ। शेप देखिए मेरे जलेबी के कैसे आए हैं। कोई बात नहीं, टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है। तो देखिए हम बारी बारी से लो फ्लेम पे इसमें जलेबी के शेप बनाएंगे और एक साइड से जब ये इसमें पक जाएंगे तो हम इसको दूसरे साइड से हम फ्राई कर लेंगे। लो फ्लेम पे इसको बनाना, हाई फ्लेम रहेंगे तो ये जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसको उलट पुलट करके फ्राई कर लेनी है। तो देखिए ये फ्राई हो रहे हैं। ये वाइट कलर है, इसको ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है, बस लो फ्लेम पे इसको अच्छे से फ्राई कर लेनी है। तो ये हो रहे हैं फ्राई। ये फ्राई हो गए हैं, हम इसको तेल से बाहर निकालेंगे और हमने जो चाशनी बनाया है उसमें इसको डाल के छोड़ देंगे। अब हम ग्रीन कलर को चलिए जलेबी बनाते हैं और इसे भी हम करते हैं फ्राई। तो देखिए ग्रीन कलर के शेप मेरे अच्छे आ रहे हैं, तो मैं इसे बना रही हूँ ग्रीन कलर के जलेबी। तो इसे भी मैंने लो फ्लेम पे जलेबी मैं बना रही हूँ और इसके आप लोग देखिए शेप और हमें बताइए कि ग्रीन कलर के जलेबी के शेप कैसे बने। तो देखिए मैं कढ़ाई को ज़्यादा नहीं, कढ़ाई में ज़्यादा जलेबी को नहीं भरना है, बस इतनी जगह बचा के रखनी है कि अच्छे से ये फ्राई हो सके। तो एक साइड से फ्राई हो गया है तो हम इसको उलट के दूसरे साइड से कर रही हूँ फ्राई। तो ग्रीन कलर भी रेडी। अब चलिए करते हैं ऑरेंज कलर फ्राई।
आप देख सकते हैं कि ऑरेंज कलर की जो मैं शेप दे रही हूँ वो कितने अच्छे शेप आ रहे हैं। तो देखिए जलेबी जो है वो ऊपर तेल में तैर रही है, इससे ये होता है कि तेल परफेक्ट गर्म है और इसी फ्लेम पे, लो फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करनी है। तो जब ज, सारे जलेबी फ्राई हो जाएंगे तो मैं सारे को चाशनी में डाल के 10 मिनट तक के लिए छोड़ दूँगी। 10 मिनट के बाद मैं इसे सर्व करूँगी। पाउडर इलायची जो मैंने बना रखी थी उसको मैं गार्निश करूँगी, उसके बाद मैं सर्व सर्व करूँगी। हमारी रेसिपी से आप बनाएं और हमें बताएं कि आपकी जलेबी कैसी बनी। तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, खूब सारा प्यार दें, खूब सारी दुआएं दें। हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं। फिर मिलूँगी, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह।